हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ ऐसे स्टॉक्स के बारे में जिनमें बहुत बड़ी अपडेट्स है। कल के मार्केट सिनेरियो में आपको इनमें बहुत बड़ा उछाल या फिर डाउनग्रेड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ओवरऑल मार्केट के बारे में। चार बड़ी ऐसी अपडेट निकल के आ रही हैं जो कि कल मार्केट को रॉकेट बना सकती है। यहाँ पे अगर आप देखोगे जिस अकॉर्डिंग निफ्टी 50 में गिरावट आई थी और कल के मार्केट सिनेरियो में थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली थी, अब चांसेस है कल यानी कि टुमारो आपको एक बहुत बड़ा उछाल ओवरऑल मार्केट में देखने को मिल सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, एक एक करके अपडेट बताता हूँ। यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको जो गिरावट के तीन रीज़न बताए थे उसमें सबसे बड़ा रीज़न निकल के आया था कि यूएस फेड बैंक जो थी उन्होंने यहाँ पे इंटरेस्ट रेट को हाई करने का जो चांसेस निकल के आ रहे थे वो बहुत ज़्यादा थे और आज उनकी मीटिंग थी, उसके पीछे का आउटकम निकल के आ गया है। आउटकम बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है इंडियन मार्केट के लिए। पॉजिटिव इसलिए है क्योंकि यहाँ से यूएस फेड बैंक ने अभी तक यहाँ पे कोई भी इंडिकेशन नहीं दिया है इंटरेस्ट रेट को हाई करने का, यानी कि इस मीटिंग में अगर आप देखोगे तो कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है इंटरेस्ट रेट हाई करने का। तो डेफिनेटली अभी इंटरेस्ट रेट में कोई भी चेंजेस नहीं है। तो डेफिनेटली कल ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव सिनेरियो क्रिएट कर सकती है ओवरऑल मार्केट के लिए। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो आपको मीटिंग है वो फिर से फिफ्टींथ और सिक्सटींथ मार्च को देखने को देखने को मिलने वाली है। तो इसके लिए अभी आपके पास पूरा एक से डेढ़ महीना निकल के आता है, तब तक मार्केट यहाँ से अपसाइड मूवमेंट दिखा सकता है। सेकंड पॉजिटिव न्यूज़ जो कि एक और मेजर रीजन थी गिरावट के पीछे का, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे रसिया और Ukraine political adviser are set to meet for the first time since the crisis over their border begin. यानी कि मैंने आपको बताया था रसिया और यूक्रेन के बीच में एक अच्छा खासा जो तनाव चल रहा था, अब यहाँ पे वो मीटिंग करने वाले हैं और उस मीटिंग में कोई ना कोई एक फाइनल कंक्लूजन पर पहुँचने वाले हैं। तो डेफिनेटली हो सकता है ये भी क्राइसिस आपको ओवर होते हुए नज़र आ जाए और कोई ना कोई वहाँ पे आपको जो रास्ता है वो निकलते हुए नज़र आ जाए। तो डेफिनेटली ये भी एक बहुत बड़ी पॉजिटिव सिनेरियो क्रिएट कर रही है ओवरऑल मार्केट के लिए। तीसरी अपडेट अगर आप देखोगे, ऑयल प्राइस जो है वो आपको अभी हाल फिलहाल में बढ़ते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं और यहाँ से जो ऑयल प्राइस है वो आपको स्टेबल देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पे अगर आप देखो इस पर्टिकुलर न्यूज़ का भी इम्पैक्ट आपको कल के मार्केट सिनेरियो में पड़ते हुए नज़र आने वाला है। तो ये कुछ ऐसी न्यूज़ है जो कि कल पॉजिटिव माहौल क्रिएट करेंगी और चांसेस हैं कि जो भी आपको गिरावट देखने को मिली थी हो सकता है धीरे धीरे इसका ही लेकिन वो रिकवरी हो जाए।
अब यहाँ पे अगर आप देखो इन न्यूज़ का जो ओवरऑल ग्लोबल मार्केट है उस पर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। आज इंडियन मार्केट तो क्लोज था रिपब्लिक डे की वजह से, लेकिन ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट्स हैं उनमें आप बहुत अच्छा खासा पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो ये तो रहा सिनेरियो ओवरऑल मार्केट का, मैंने आपको बता दिया है कल क्या क्या हो सकता है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं ट्राइडेंट लिमिटेड के बारे में। ट्राइडेंट लिमिटेड में कल आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे के भी दो रीज़न निकल के आ रहे हैं। अगर आप देखोगे कल के मार्केट सिनेरियो में भी इसमें भी एक पॉजिटिव सिनेरियो रहा था, बासठ रुपये पे क्लोजिंग दी थी। लेकिन अब अगर आप यहाँ पे देखो बजट 2022 फर्स्ट ऑफ फेब को आने वाला है, उसमें अगर आप देखो जो गवर्नमेंट की तरफ से पीएलआई स्कीम निकाली गई थी कॉटन टेक्सटाइल के लिए, उसकी पूरी मंजूरी दी जा सकती है बजट में। यहाँ पे अगर आप देखोगे और इंपोर्ट जो है कॉटन यार्न पे वो ड्यूटी फ्री बनाने की यहाँ पे पूरी तरीके से प्लानिंग करी जा रही है। तो जो ओवरऑल सिनेरियो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ के लिए बनते हुए नज़र आ रहा है बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहा है और यहाँ से सबसे बड़ा फ़ायदा आपको ट्राइडेंट को मिलते हुए नज़र आ सकता है। दूसरी बड़ी अपडेट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 16,600 करोड़ स्कीम पे वर्क स्टार्ट हो चुका है टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ को जो मैन्युफैक्चरिंग है उसकी बूस्ट करने के लिए। तो डेफिनेटली बजट में एक बड़ा अनाउंसमेंट टेक्सटाइल के लिए भी हो सकता है, जो कि पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ की जो भी कंपनीज अच्छी हैं वो वहाँ से ग्रो और कर सकती हैं। और बाकी मैंने कल की वीडियो में इसके जो टारगेट्स निकल के आ रहे हैं वो भी बता दिए हैं, बहुत ज़्यादा शानदार टारगेट हैं, वो आप कल की वीडियो में जाके देख सकते हो। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं yes bank के बारे में। yes bank अगर आप देखोगे Q3 के बाद और जैसे ही Q3 के इसके रिजल्ट्स आए काफ़ी पॉजिटिव, उसके बाद अगर आप देखोगे मार्केट में पूरी गिरावट आई तो फिर आपको एक दो दिन उसमें भी गिरावट देखने को मिली, लेकिन कल का मार्केट उसके लिए भी पॉजिटिव देखने को मिला था। मूडीज़ की तरफ से एक बहुत बड़ी रिपोर्ट आई है yes bank के लिए, जिसमें अगर आप देखोगे तो उन्होंने बोला है कि yes bank की जो रिकवरी है वो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, बैंक अपने ट्रैक पर आ चुकी है जिस अकॉर्डिंग रिजल्ट्स आ रहे हैं। और जैसे ही एक बारी इनका अगर एआरसी वाला सिस्टम भी कंप्लीट हो जाता है तो डेफिनेटली जो पुराने टारगेट्स थे वो आपको अचीव होते हुए नज़र आ जाएंगे आने वाले टाइम के अंदर। अब ये इन्होंने शॉर्ट टर्म का विजन लिया है, लॉन्ग टर्म का विजन लिया है, ये कुछ स्पेसिफाई नहीं किया है, लेकिन ओवरऑल व्यू पॉइंट मूडीज़ का yes bank के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पे पॉजिटिव नज़र आ रहा है। जैसा कि मैं भी आपको बताते हुए आया ही हूँ कि एक बारी अगर एआरसी इनकी कंप्लीट हो जाती है तो यहाँ से एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इंपैक्ट क्रिएट होगा yes bank पर भी। बहुत सारे एनालिस्ट हैं, उन्होंने भी कुछ टारगेट्स दिए हैं yes bank के, जो कि मैं पहले बता देता हूँ जो काफ़ी कम है और वो आप जाके देख सकते हो। मैंने वीडियो अपलोड की हुई है yes bank के ऊपर, उसमें आप जाके देख सकते हो क्या-क्या टारगेट्स हैं, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि क्या वो सच बोल रहे हैं या फिर मूडीज़ की रिपोर्ट आपको सच लगती है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं आई ई एक्स के बारे में। आई ई एक्स अगर आप यहाँ पे देखोगे 0.27% की गिरावट के साथ यहाँ पे आपको मार्केट में क्लोज होते हुए नजर आया था।
ओवरऑल दो तीन बड़ी अपडेट्स हैं, एक एक करके बता देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे दिसंबर क्वार्टर में जो पावर ट्रेड वॉल्यूम है 37 परसेंट से राइज हुआ है। डेफिनेटली बिजनेस बहुत ज़्यादा बूस्टअप हुआ है यहाँ से, जो कि इनके Q3 result में भी आपको देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट जो है 25 परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ दिखाते हुए नजर आई है। डेफिनेटली बहुत ज़्यादा शानदार इनके रिजल्ट्स देखने को मिले हैं। दूसरी अपडेट, जैसे कि आपको पता है Q3 result अभी आया था और उसमें यहाँ पे डिविडेंड का अनाउंसमेंट हुआ है। एक रुपये पर शेयर के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिविडेंड मिला है। और अगर आप देखोगे जो रिकॉर्ड डेट निकल के आती है वो निकल के आती है फोर्थ ऑफ फरवरी 2022, यानी कि 4 फरवरी को आपको जो रिकॉर्ड डेट है वो देखने को मिलने वाली है एंटरिम डिविडेंड एक रुपये पर शेयर की आई ई एक्स में। उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे अपनी पोजीशन बना सकते हो। मेरे अकॉर्डिंग बहुत अच्छा शेयर है for a longer period of time और यहाँ से जो सिनेरियोज हैं वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव और नज़र आ रहे हैं। हो सकता है इस पर्टिकुलर सेक्टर के लिए भी बजट में कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें आ जाएँ। अब यहाँ पे हम बात कर लें अपने एक और स्टॉक के बारे में जो कि निकल के आता है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स के लिए बड़ी अपडेट्स हैं जो कि मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे Delhi mandates EV adoption for online cab fleet aggregators in the draft scheme, यानी कि अगर आप देखो तो दिल्ली ने मैंडेट कर दिया है जो भी ईवी अडॉप्शन यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल अडॉप्शन करने के लिए जो ऑनलाइन कैब्स वगैरह हैं उनको, तो डेफिनेटली यहाँ से दिल्ली की तरफ से बहुत बड़ा सपोर्ट मिल रहा है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को। और उससे अगर आप देखो तो टाटा मोटर्स जैसी कंपनी को बहुत अच्छा खासा सपोर्ट यहाँ पे मिल सकता है। तो डेफिनेटली ये कुछ सिनेरियोज हैं जो कि आपको देखने को मिलने वाले हैं बजट में। यहाँ पे आप देख ही पा रहे होगे दो तीन चीज़ें हैं जो कि आपको यहाँ पे बजट में देखने को मिल सकती है और इलेक्ट्रिक व्हीकल पे बहुत बड़ा फोकस आपको बजट में देखने को मिल सकता है। तो टाटा मोटर्स को आप अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर रख के चलिए, सो that यहाँ से अगर कोई भी बड़ा अनाउंसमेंट आ जाता है तो डेफिनेटली आपको उसका सिनेरियो भी पॉजिटिव मिलते हुए आपके पोर्टफोलियो में भी रिटर्न्स दिख जाएं। तो ये कुछ सिनेरियोज थे कल के मार्केट के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।